नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SGS EDUCATION YouTube channel पर। मैं हूं अर्जुन डांगी और इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कंप्यूटर को सेटअप कैसे कर सकते हैं। अगर आपने कोई नया कंप्यूटर लिया है या फिर कोई सेकंड हैंड कंप्यूटर है तो उसको आप कैसे सेटअप करोगे। सेटअप का मतलब क्या होता है कि जैसे ही कोई पावर की केबल है तो CPU में आप कैसे लगाओगे, Keyboard Mouse की केबलें हैं कहाँ लगाओगे, एलईडी Monitor की केबलें कहाँ लगाओगे और कैसे आप कंप्यूटर को स्टार्ट करोगे, वो सभी चीज़ें आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। बिल्कुल हम शुरू से जानेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो कृपया करके एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे साथ बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास में एक पीसी तो पहले से सेटअप किया हुआ है और एक जो ये पीसी आप देख रहे हैं ये अभी चल नहीं रहा है, इसको हमने सेटअप नहीं किया है। इसकी जो सारी केबलें हैं वो भी हमने बाहर खोल रखी है। तो एक एक करके यहाँ पर मैं आपको लगा कर दिखाता हूँ। और ये आप CPU देख पा रहे हैं, CPU के पीछे मैं एक एक केबल लगाऊंगा। इस CPU के मैं उल्टा कर देता हूँ। देखिए इस तरीके से मैंने क्या किया, इस CPU को मैंने उल्टा कर दिया। तो ये सारे पोर्ट्स होते हैं जहाँ पर हम सारी चीज़ें लगाएंगे। जो भी हमें कंप्यूटर के साथ में केबलें वगैरह मिली है वो हम यहाँ पे लगाएंगे। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं पावर सप्लाई से। पावर सप्लाई की एक बार मैं आपको केबल दिखाता हूँ। ये जो आप केबल देख पा रहे हैं इस तरीके से आपको थ्री पिन मिलेगी। प्लस यहाँ पर ये जो आप केबल देख पा रहे हैं इसको बोलते हैं पावर केबल। तो ये वाला जो थ्री पिन है वो तो आप अपने प्लग में लगाओगे, जहाँ से भी आप आपका जो इलेक्ट्रिसिटी आ रहा है वहाँ पे आप लगाओगे प्लग के अंदर। और ये जो पिन आप देख पा रहे हैं इस पिन को आपको यहाँ पे लगाना है। अब सभी CPU के अंदर अलग अलग पोर्ट्स होते हैं, तो आपको देख लेना है कि ये जो पावर केबल है वो इस हिसाब से यहाँ पर प्लग हो जानी चाहिए। आप इसको थोड़ा सा फिक्स करके लगा दीजिएगा, ठीक है। बाकी ये हम बाद में लगाएंगे। अगर हमारे पास में देखिए UPS वगैरह है तो हम UPS के अंदर भी लगा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास में डायरेक्ट प्लग है तो आप उसके अंदर भी लगा सकते हैं। अब उसके बाद में आती है कि ब्लू कलर की केबल। ये जो आप ब्लू कलर की केबल देख पा रहे हैं ना, इस तरीके से दो मुंह वाली होती है और इसको हम बोलते हैं वीजीए केबल। वीजीए केबल देखो क्या करते हैं कि ये हमारी एलईडी Monitor होता है ना, थोड़ा सा जूम आउट करके दिखाता हूँ। ये जो एलईडी Monitor है इसके पीछे लगता है और एक जो होता है वो यहाँ पे लगता है। अब यहाँ पर भी आपको पोर्ट्स मिलेगा, देखो इस प्रकार से थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको इस प्रकार का एक वीजीए केबल का पोर्ट दिखेगा, ठीक है। आपको यहाँ पर ये जो केबल है वीजीए केबल ब्लू कलर वाली, इसको आपको लगाना है। अब देखिए इसको आप इस तरीके से क्या करोगे, फिक्स करोगे, ठीक है। और यहाँ पर इसके जो दो स्क्रू दिए गए हैं इनको आपको ऐसे टाइट कर लेना है। वीजीए केबल सभी में आपको सेम ही मिलेगी, चाहे आप कोई भी कंप्यूटर लीजिए, इसी प्रकार से आपको वीजीए केबल मिलती है। आप इसको अच्छे से टाइट वगैरह कर लीजिएगा ताकि ये आगे जाके आ, कोई दिक्कत ना आए या फिर आपकी जो एलईडी है वो बंद ना हो जाए, ठीक है। तो अभी हम केवल CPU का सब काम कर रहे हैं, उसके बाद में हम एलईडी का काम करेंगे और फाइनल इसमें हम इलेक्ट्रिसिटी लगाएंगे, यानी कि उसको ऑन करेंगे। उसके बाद में देखो यहाँ पर आता है हमारे पास में Keyboard और Mouse के लिए।
अब यहाँ पे जैसे हम करते हैं, ये तो हो गया किसका, वीजीए केबल, इसको हमने अलग कर दिया। और ये जो आप चार्जर देख रहे हैं वो है इस एलईडी Monitor का। तो ये जो चार्जर है वो तो लगेगा सीधा एलईडी Monitor के अंदर, तो इसकी अभी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद हमें यहाँ पे क्या लगाना है, Keyboard और Mouse लगाना है। बहुत आसान Setup होता है। अब देखिए ये है Mouse, है ना, आईबॉल का Mouse है, तो इसको हम लगाते हैं। तो यहाँ पर अगर आप जूम करके देखोगे ना तो यहाँ पर आपको यूएसबी पोर्ट दे रखे हैं, आप यहाँ पे इजीली कोई भी चीज़ लगा सकते हो। अब जैसे हमने ब्लू कलर वाले में क्या किया, ये Mouse का लगा दिया, तो अब ये Mouse जो है ना वो रेडी हो चुका है। अगर जैसे CPU चलेगा तो ये Mouse भी चलेगा। अब इसको भी हमने साइड में कर दिया। अब उसके बाद में आता है Keyboard. Keyboard मैं आपको दिखा देता हूँ, वैसे आपको सभी को पता ही होगा, ये Keyboard है, इसको हम Setup करते हैं। ठीक है, थोड़ा सा जूम आउट करिए, थोड़ा सा जूम आउट करके पूरा दिखाइए। और यहाँ पे देखो अब हमारे पास में क्या है कि जो Keyboard है वो पुराना है। ठीक है, अगर आपके पास में इस टाइप का अगर आपको Keyboard मिलता है इस पिन वाला, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है कि इस टाइप की आपको पिनें मिलेंगी। थोड़ा सा जूम कर दीजिए ताकि यहाँ पर आपको सही से दिख सके। देखिए यहाँ पर आपको इस टाइप से पिनें मिलेंगी। अगर आपका जो Keyboard है वो यूएसबी वाला है, यानी कि इस टाइप की आपको एक केबल मिलती है, यूएसबी पोर्ट मिलता है। Keyboard का जो होता है ना वो इस टाइप का भी होता है। तो अगर आपके पास में पुराना है तो आप इस टाइप की एक नई केबल खरीद सकते हो, ताकि उसमें क्या होगा कि आप इसको इस तरीके से क्या करोगे, देखो मैं आपको Setup करके दिखाता हूँ। अगर आपके पास में कोई सेकेंड हैंड पीसी अगर आपने लिया है तो, और उसके बाद में ये अपनी यूएसबी वाली केबल हो गई, इसको हमने क्या किया यहाँ पे इस तरीके से सेट कर दिया। ठीक है, तो अभी अपना पावर का ऑन हो चुका है, वीजीए यहाँ पर चल चुका है, और इसके अलावा दोनों जो Keyboard Mouse की केबलें हैं वो हमने लगा दी है। अब अगर आपको स्पीकर ऑन करने हैं तो स्पीकर के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। तो बीच वाले में आपको ऑडियो का जो ऑडियो जैक पिन होता है वो आपको यहाँ पर लगा देना है। ठीक है, बाकी ये सारी केबल अलग है। अगर आप एचडीएमआई का पोर्ट लगवाते हैं तो यहाँ पर आपको अलग से लगवाना होता है, या फिर जब भी आप CPU को बिल्ड करवाते हैं तब आप उसको बोल सकते हैं। तो अभी हमें केवल कुछ नहीं करना है, CPU का काम हमने कर दिया है। अब हम करते हैं सबसे पहले Monitor का काम। तो एक बार इस Monitor को मैं क्या करता हूँ, Keyboard को हम इसी के ऊपर रख देते हैं, और ये जो एलईडी Monitor है इसके पीछे का भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए नॉर्मल सा एक Monitor होता है कंप्यूटर के लिए। यहाँ पर भी आपको देखिए एक तो वीजीए केबल का ऑप्शन मिलता है जो कि ब्लू वाली थी, उसका जो दूसरा मुंह था वो ये वाला है, इसको हमें यहाँ पर Setup कर देना है। वीडियो ज़रा सा बड़ा बनेगा क्योंकि इसमें मैं हर एक चीज़ आपको डिटेल वाइज बता रहा हूँ। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। अब इसको भी यहाँ पर जो स्क्रू मिलते हैं उनको आप सही से टाइट करिएगा।
इस तरीके से हमने इसको यहाँ पे सेट कर दिया है, ठीक है, कंप्लीट हो चुका है। अब हम बात कर रहे थे इसके चार्जर की। तो Monitor का आपको अलग से चार्जर मिलता है, आप कोई भी अगर लीजिएगा तो सबके अंदर आपको अलग से चार्जर मिलेगा। तो ये इसकी पिन है, इसको हमने क्या किया, यहाँ पर ऐसे लगा दिया, ठीक है। तो अभी हम इसको ऐसे सही कर देते हैं। अभी हमारे पास में टोटल कितनी पिनें हो गई, दो पिनें। एक तो हो गई अपने CPU की, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे अरेंज कर देता हूँ। तो एक तो हो गई अपने एलईडी Monitor की और दूसरी हो गई अपने CPU की। तो अब हम क्या करते हैं, इसको एक बार प्लग करते हैं। हमारे पास में ये प्लग है, इसको हमने पहले से पावर ऑन कर रखा है, थोड़ा सा जूम करके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चालू में काम नहीं करना है, इसको हम एक बार ऑफ कर देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हमने दोनों पिनों को लगा दिया है, काफ़ी आसान होता है। उसके बाद में हमने क्या किया, इसको ऐसे ऑन कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद में हम क्या करेंगे, ये जो CPU है, देखो एलईडी Monitor चल चुका है, लेकिन अभी हमने CPU का पावर ऑन नहीं किया है। हमने पहले इस वाले वीडियो में भी बताया था कि शुरू से कंप्यूटर कैसे सीखते हैं। तो कंप्यूटर को सेटअप करने के बाद में अगर आपको कंप्यूटर सीखना है तो आप ये हमारा वीडियो ज़रूर देखें। डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आपको लिंक दिया गया है, प्लस यहाँ पर आपको I card के ऊपर भी वीडियोस मिल जाएंगे। अब देखो इसको मैं एक एक करके एक बार सेट कर लेता हूँ ताकि ज़्यादा कोई आपको भी समझने में परेशानी ना हो। अब जैसे ये CPU उल्टा पड़ा है, इसको हम इस तरीके से सीधा कर देते हैं ताकि सामने इसकी क्या-क्या चीज़ें लगी हुई है वो आपको एक बार सही से दिख सके। ये एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, बाकी जब भी आप अपने टेबल पे सेटअप करें तो ये वायर वगैरह सारे आप अरेंज कर लीजिएगा ताकि एक साथ में नहीं होने चाहिए। आप टेबल के नीचे रख दीजिएगा, CPU टेबल के नीचे आप रख सकते हैं। और ये मेरा पावर बटन है, इसको मैंने प्रेस कर दिया। तो अभी आप देखोगे कि जो CPU है वो ऑन हो चुका है, लाइट यहाँ पर आ चुकी है और Keyboard Mouse भी चल चुके हैं। Keyboard के अंदर भी लाइट जल चुकी है और Mouse जो है ना वो भी जल चुका है, है ना, इसकी लाइटें ऑन हो चुकी है। स्क्रीन पर भी आपको दिखने के लग गया है कि स्क्रीन भी अभी ऑन हो चुकी है। अब ये बूट होना शुरू हो जाएगा, यानी कि पीसी के अंदर जो भी विंडोज़ होगा वो चलना शुरू हो जाएगा। हमारे पीसी के अंदर windows 10 है, तो एक बार मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे जैसे जो कंप्यूटर है वो ऑन हो चुका है, हमने यहाँ पे पासवर्ड सेट कर रखे हैं, हम यहाँ पर पासवर्ड एंटर कर देते हैं और एंटर करते हैं। तो हमारा जो पीसी है वो देखिए welcome आ चुका है और स्टार्ट हो चुका है। अब आप जो अपना काम है वो कर सकते हैं, जैसे कि this PC के अंदर हम जा सकते हैं। जब भी कंप्यूटर स्टार्ट होता है तो उसको आपको एक मिनट के लिए छोड़ देना है, या फिर आप उसको रिफ्रेश करिए ताकि जो आपकी कंप्यूटर की स्पीड है वो रैम सही से क्लीन हो पाए और आपका कंप्यूटर फास्ट चल सके। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने जाना है कि कैसे आप कंप्यूटर को सेटअप कर सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाया है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा और अगर आप कंप्यूटर को शुरू से सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारे लिंक्स दिए गए हैं, आप उनको चेक कर सकते हैं और बिल्कुल शुरुआत से कंप्यूटर सीख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करें। SGS EDUCATION YouTube channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा। मैं अर्जुन डांगी फिर मिलता हूँ ऐसे नए वीडियोस के साथ। नमस्कार।